बाढ़ से प्रभावित किसानों को मुआवजा देना सरकार की ज़िम्मेदारी है। फ़सलों का बीमा हासिल करने के लिए भी किसानों को टंकी पर चढ़ना पड़ा। अपने हक के लिए किसानों को सड़क लर क्यों उतरना पड़ रहा है? सरकार ने बाढ़ प्रभावित किसानों के लिए कोई कदम नहीं उठाया। पोर्टल पोर्टल खेल कर किसानों का समय खराब कर रही है सरकार। आंदोलन करने वाले किसानों को नजरबंद किया जा रहा है। खट्टर सरकार की मंशा किसानों के प्रति सही नहीं है। आम आदमी पार्टी किसानों की मांगों का समर्थन करती है। अनुराग ढांडा।
हरियाणा की खट्टर सरकार किसानों पर लगातार अत्याचार कर रही है। बाढ़ में जिन किसानों की फसल खराब हो गई, जिनके खेत में पानी आया, जिनके खेत में रेत आ गया, जिसकी वजह से कि उनकी फसल नहीं हो पाएगी इस सीजन में, ऐसे किसानों को मुआवजा देना सरकार की जिम्मेदारी है। लेकिन पहले भी बीमा कंपनियों से क्लेम हासिल करने के लिए आपने देखा कैसे सिरसा में दो हफ्ते तक टंकी के ऊपर चढ़ के प्रदर्शन करना पड़ा किसानों को, सड़क जाम करनी पड़ी। उसके बाद सरकार ने कहा कि हाँ, बीमा कंपनियों से क्लेम दिला रहे हैं। मैं पूछना चाहता हूं खट्टर सरकार से कि अगर वो बीमा क्लेम बनता नहीं था तो अब कैसे मिल जाएगा? और अगर वो बीमा क्लेम बनता था, जायज हक था किसान का, तो उसके लिए उन्हें सड़क पे क्यों उतरना पड़ा, टंकी पे चढ़ के प्रदर्शन क्यों करना पड़ा? उनको वो बीमा क्लेम कंपनियों की तरफ से समय पर क्यों नहीं दिलाया गया? आज भी दोबारा वैसे ही हालात पैदा हो रहे हैं। बाढ़ की वजह से जिन किसानों की फसल बर्बाद हो गई, उनको मुआवजा देना, क्लेम दिलवाना सरकार की जिम्मेदारी है। लेकिन सरकार ने इस दिशा में अभी तक कोई कदम नहीं उठाया है। सरकार ने अभी तक अनाउंस नहीं किया कितना मुआवजा देंगे। सरकार ने अभी तक गिरदावरी नहीं कराई जमीन पे। सिर्फ एक पोर्टल पोर्टल खेल करके किसानों का समय खराब कर रहे हैं। और अब जब किसान अपने इस क्लेम को मांगने के लिए, अपने इस मुआवजे को मांगने के लिए आंदोलन करना चाहते हैं, तो सरकार उनसे उनका लोकतांत्रिक अधिकार भी छीन रही है। किसान नेताओं को घर में घुस के गिरफ्तार किया जा रहा है, किसान नेताओं को नजरबंद किया जा रहा है, उन्हें आंदोलन करने से रोका जा रहा है। ये साफ दिखाता है कि इस खट्टर सरकार की मंशा किसानों के प्रति सही नहीं है। आम आदमी पार्टी का किसानों की इस मांग को पूरा समर्थन है। किसानों को बाढ़ में हुए नुकसान का मुआवजा तुरंत दिया जाना चाहिए खट्टर सरकार की तरफ से।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।